दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे भस्म के बारे में बताऊंगी कि जिसको आप घर में बना के कई सारी बीमारियों को ख़त्म कर सकते हैं। बवासीर जैसी बीमारी जो बहुत ज़्यादा परेशान करती है, चाहे कितनी भी पुरानी बवासीर की समस्या हो, आप इस भस्म से ख़त्म कर सकते हैं। इसके अलावा कई ऐसी बीमारियां होती हैं जिसको हम इस भस्म से ठीक कर सकते हैं, पूरी तरह से क्योर कर सकते हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में पूरा सब कुछ बताऊंगी कि भस्म कैसे बनती है, किस चीज़ की है और इसको हम कैसे लेना है, किन किन बीमारियों में इसका उपयोग किस तरह से करना है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और लाइक वीडियो को ज़रूर करिएगा। आपके लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। और वीडियो को लाइक करने के अलावा अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी इसे ज़रूर कर लीजिए, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, वो चीज़ है नारियल की जटा। नारियल तो हम लोग यूज़ करते हैं लेकिन उसकी जटाओं को निकाल के फेंक देते हैं। आज आप इसके फ़ायदों के बारे में जानेंगे तो आप कभी भी इसे फेंकना नहीं समझेंगे। आपको लगेगा कि कितनी इसकी इम्पोर्टेंस है, तो इसे ज़रूर रखना चाहिए। नारियल की जो जटा होती है ना, ये पाइल्स की समस्या को कैसे ठीक करती है, क्योंकि इसमें फाइबर अधिक मात्रा में पाया जाता है जो पेट से संबंधित जुड़ी कई सारी बीमारियों को दूर करता है। इसके अलावा और भी कई सारी बीमारियां होती हैं जिन्हें हम नारियल की जटा के भस्म से ठीक कर सकते हैं। और ऐसे कई सारे उपाय भी हैं इसके करने से जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है। सारा कुछ आपको इस वीडियो में मिलेगा। इसके अलावा हमें देखिए सबसे पहले भस्म के बारे में जानना चाहिए कि भस्म कैसे बना के तैयार करते हैं। तो नारियल की जो जटा होती है ना, उसको आपको छील लेना चाहिए। जो सॉफ्ट वाले उसके जो छिलके निकलते हैं उनको आप किसी भी लोहे के बर्तन में इस तरह से आप रखेंगे आंच पे, या फिर आप इसे किसी भी तिल्ली से भी जला सकते हैं। बहुत तेज़ी से ये जल जाता है आसानी से, क्योंकि बिल्कुल ये ड्राई होता है, बहुत तेज़ी से आराम से जल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। या फिर गैस पे ऐसे ही आप ड्राई कोई कढ़ाई रख दीजिए और उस पर आप इसको इसे अलट पलट के जब चलाते रहेंगे ना, तो धीरे धीरे अपने आप से ये जल जाता है पूरी तरीके से, और फिर आप आसानी से इसका भस्म बना के तैयार कर सकते हैं। तो देखिए किस तरह से हम इसको कढ़ाई पे रख रहे हैं और देख रही है अपने आप से कैसे इसके आँच के, यानी जो टेम्परेचर पाता है उसी आँच पे ही ये धीरे धीरे जलने लगता है। बहुत आसानी से ये जल जाता है, इसको जलाने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए कैसे पूरी तरह से जल गया है। बस ऐसे ही जला के हमें इसका राख बनाना है। ये जो नारियल की जटा का जो राख होता है, इससे हम कई सारी बीमारियों को दूर करते हैं। शरीर में अगर रक्त विकार है आपके, यानी खून में किसी भी तरह की गड़बड़ी है, परेशानी है, या फिर मासिक धर्म की अनियमितता है, उसको भी ये ठीक करता है। लिकोरिया जैसी परेशानी को ठीक करता है। यहाँ तक कि दांतों में जो पीलापन, पायरिया की समस्या, उसको भी ठीक करता है। आगे वीडियो में बताएंगे कि आपको इन सारी बीमारियों में कैसे इसको लेना है और बवासीर के लिए कैसे उपयोग करना है। तो देखिए जो राख बन गई है ना, इसको स्पून से ऐसे दबाते हुए बिल्कुल ये राख के जैसा बना दीजिए।
या फिर अगर ऐसे स्पून से नहीं दबा सकते तो एक स्ट्रेनर लीजिए, जब ये ठंडा हो जाए तो उसे चाल लीजिए। आप इसे चाल लेंगे तभी बन जाएगा। लेकिन देखिए कैसे लोहे के बर्तन में स्पून से दबाएंगे, ये इतना सॉफ्ट होता है जलने के बाद कि बहुत आसानी से एकदम फाइन सा पाउडर बन के तैयार हो जाता है। इसमें कोई भी रेशे वगैरह नहीं रहते। और अगर आपको इतना नहीं करना तो आप स्ट्रेनर लीजिए, कोई भी स्टील का स्ट्रेनर लीजिए और उस पर आप इसे रख के छान दीजिए, आपका ये राख बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए कितनी आसानी से हम आपको दिखा रहे हैं कि कितनी आसानी से बन जाता है। बस ऐसे ही दबाते हुए, अगर कोई बड़ा सा स्पून है तो उसको दबाते हुए इस तरह से कढ़ाई पे आप ठंडा करते रहेंगे और इस तरह दबाएंगे तो ये इतना गरम गरम में ही अगर इस तरह से दबाते हैं तो इसके कोई भी रेशे इसमें नहीं रह जाते हैं। बहुत फाइन सा ये पाउडर बन के तैयार होता है, आपको चालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। ये देख रहे हैं आप कितने आसानी से बन जा रहा है। इस राख से हेयर डाई भी किया जाता है। सफ़ेद बालों को काला करने के लिए बहुत चमत्कारिक रिजल्ट देता है। अगर आप नारियल तेल में थोड़ा सा एलोवेरा जेल मिलाइए और इस राख को उसमें मिक्स करते जाइए तो जो पेस्ट बन के तैयार होता है उस पेस्ट को अगर सफ़ेद बालों पे लगाते हैं तो बालों को जड़ से काला कर देता है। ये नेचुरल हेयर डाई के रूप में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। दांतों में कितना भी पीलापन है, पायरिया की समस्या है, दांत आपके बहुत ज़्यादा गंदे हैं, इस राख से आप उसको अगर दांतों पे मालिश करते हल्के हल्के हाथों से रोज़ाना, तो आप देखेंगे सात दिन के अंदर कितने भी गंदे दांत हैं वो पूरी तरह से चमक जाते हैं। बहुत बढ़िया से ये चीज़ होता है राख। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि बवासीर से जो पीड़ित पेशेंट हैं, कितनी भी पुरानी बवासीर की समस्या है, पाइल्स को ये पुराने से पुराने पाइल्स की समस्या को भी ये जड़ से ख़त्म कर देता है और पहले दिन ही खूनी बवासीर को ये पूरी तरह ठीक कर देता है। ब्लीडिंग आने की समस्या पहले दिन ही पूरी तरह सही हो जाती है। ये रेमेडी बहुत पुरानी है, ये बहुत समय से ये आजमाया जा रहा है, इससे बहुत बढ़िया बेटर रिजल्ट भी निकला है। आप इसे एक बार ज़रूर करें। अगर लिकोरिया की समस्या है तो उसमें भी आप सेम मेथड यूज़ करेंगे। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि इस राख को पाइल्स के पेशेंट कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, जब ये राख आपकी बन के तैयार हो जाए तो आपको लेनी एक कटोरी दही। दही पाइल्स के पेशेंटों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। इसे आप छाछ के रूप में, लस्सी के रूप में, कैसे भी दिन में दो बार दही का सेवन आप ज़रूर किया करिए। ये पेट की गर्मी को ख़त्म करता है, पाइल्स की समस्या को दूर करने में बहुत मदद करता है। तो आपको दही का सेवन ज़रूर करना है अगर आप बवासीर की बीमारी से परेशान हैं। तो देखिए, इस रेमेडी के लिए क्या करना है, एक गिलास लीजिए आप दही। दही बहुत गाढ़ी नहीं लेनी, इसे थोड़ी सी पतली कर लीजिए, या फिर इसे आप लस्सी में भी यूज़ कर सकते हैं, छाछ में भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें भी आप इसको यूज़ करना चाहें करें, लेकिन इसमें मीठा नहीं डालेंगे। जब आप इस रेमेडी को लेंगे तो ये प्लेन रहनी चाहिए, दही या, या छाछ जो भी ले रहे हैं, इसमें आप मीठा नहीं यूज़ करेंगे इस रेमेडी के लिए। तो देखिए, एक गिलास इस तरह छोटे गिलास से आपको लेना है, एक छोटा गिलास लीजिए और उसमें ये जो राख आपने बना के तैयार की है, छोटा चम्मच जो घर में जिसे हम चाय पत्ती वगैरह डालते हैं, देखिए एकदम छोटा चम्मच, उससे आप आधा चम्मच ये राख डालेंगे। बड़ा चम्मच है तो एक चौथाई चम्मच आप इसमें डालेंगे। ये देखिए किस तरह से आधा चम्मच इस तरह डाल रहे हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये फाइबर से रिच होता है, ये आपके पेट की कई सारी समस्याओं को दूर करता है। आप बिल्कुल नहीं डरेंगे कि ये राख का आप सेवन कर रहे हैं तो इससे आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट होगा। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। शरीर में रक्त के जो विकार होते हैं उनको भी ये दूर कर देता है। मासिक धर्म की अनियमितता जो होती है उसको ही दूर करता है। ल्यूकोरिया जैसी समस्याओं को दूर करता है और बवासीर की समस्या को जड़ से ख़त्म करता है। पहले दिन ही ब्लीडिंग आने की समस्या ठीक हो जाती है। तो देखिए खूनी बवासीर हो तो आप क्या करेंगे, जैसे हमने बता रहे हैं, आप आधा चम्मच ये राख लीजिए और ये जो आपने छाछ या दही लिया है उसके अंदर इसको मिक्स करिए, इसे घोल के सुबह सुबह खाली पेट पीजिए। पहले दिन ही आपको आराम देगा। बस एक बात का ध्यान देना है कि जब आप इस रेमेडी को लेते हैं उसके आधे घंटे पहले आपको कुछ भी नहीं खाना पीना है, यहाँ तक कि पानी भी नहीं पीना है और आधे घंटे बाद भी आपको बिल्कुल कुछ नहीं दे पीना खाना है, जिससे ये रेमेडी पूरी तरह से वर्क करे। और दिन में अगर आप इसे तीन बार करते हैं, सुबह में एक बार, दोपहर में एक बार, शाम में, तो पहले दिन ही आपको पाइल्स की समस्या से 90% आराम मिल जाएगा। और अगर आपको आराम मिलता है तो इसे आप लगातार तीन दिन करें, इसके अलावा तीन दिन के बाद आप इसे बिल्कुल नहीं करेंगे। तीन दिन में ही बवासीर की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये बहुत बढ़िया सा आजमाया हुआ नुस्खा है, आप इसे करें और आप इसके फ़ायदों को उठाएं। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि अगर ये जो राख है हम इससे और कौन सी बीमारियां ठीक करते हैं। अगर आपको दांत में पायरिया की समस्या जैसे हमने बताया ना, तो दांतों के लिए आप क्या करिए, ये जो आपने भस्म बना के तैयार किया है, बस जैसे आप मंजन करते हैं हाथों में लीजिए और उंगली के सहायता से दांतों पे जहाँ भी गंदगी है अंदर बाहर हर तरफ से आप इसको लगाइए। पाँच मिनट धीरे धीरे हाथों से मसाज करिए और इसे दो मिनट के लिए ऐसे मुंह में छोड़ दीजिए। उसके बाद आप कुल्ला करेंगे और इसे आप सात दिन लगातार आपने अगर इसे मंजन कर लिया, दांत की सफाई कर ली, तो आपके दांत कितने भी गंदे पुराने हैं, पायरिया की समस्या है, मुंह में बदबू आती है, ये सारी समस्याएं आपकी ठीक कर देगा। बहुत इफ़ेक्टिव सी चीज़ होती है नारियल का भस्म। दूसरी चीज़ देखिए, रक्त विकार के लिए हम आपको बताने जा रहे हैं कि रक्त विकार के लिए आप इस रेमेडी को कैसे यूज़ करेंगे। इसके लिए आपको जो भस्म आपने बना के तैयार किया है, आपको एक गिलास पानी लेना है, नॉर्मल पानी, जो नॉर्मल टेम्परेचर पे उसी पानी को लेंगे और उसमें उस एक गिलास अब में आप पानी में आप इसमें एक चम्मच ये जो भस्म है, इसको छोटा चम्मच है तो एक चम्मच मिलाइए, बड़ा चम्मच है तो आधा चम्मच। इस भस्म को मिला के पीने से आपके रक्त विकार ठीक हो जाते हैं, मासिक धर्म की अनियमितता ठीक हो जाती है। इतना ही नहीं, हिचकी अगर आने की समस्या है, हैजा है या फिर वमन जैसी समस्या इसको भी ये जड़ से ख़त्म कर देता है। बस नॉर्मल पानी में आपको इस तरह छोटे चम्मच से एक चम्मच, बड़े चम्मच से आधा चम्मच घोलिए और इसे सुबह सुबह खाली पेट पी जाइए। अगर आपको इन सारी बीमारियों की परेशानी है, मासिक धर्म के से संबंधित है, लिकोरिया की परेशानी है, हिचकी आने की समस्या, हैजा है या फिर वमन है, इन सारी बीमारियों को भी आप इस रेमेडी से ठीक कर सकते हैं। बहुत इफ़ेक्टिव उपचार है और इसके एक और फ़ायदे हैं जो आप हमेशा यूज़ कर सकते हैं। अगर आप घर से कहीं बाहर जा रहे हैं, मान लीजिए कुछ दिनों के लिए घर में आपके ताला लग रहा है, आपने प्लांटिंग कर रखी है, पेड़ पौधे लगा रखे हैं गमलों में, तो आप क्या करिए, ये जो नारियल की जटाएँ हैं ना, इन जटाओं को आप उसमें गमले में या फिर जहाँ भी प्लांट लगाएँ उस पर बिछा दीजिए और उस पर पानी अच्छे से डाल दीजिए। आप आएंगे हफ्ते दस दिन तक आपका प्लांट बिल्कुल हरा भरा रहेगा, बिल्कुल भी सूखेगा नहीं। बहुत इफ़ेक्टिव चीज़ होता है प्लांटिंग के लिए। इसको इस गर्मियों के सीज़न में अगर अपने प्लांट में, गमलों में ये नारियल की जटाओं को आप डाल के उसके बाद पानी डालते हैं तो आपको डेली पानी डालने का टेंशन भी नहीं होगा, क्योंकि ये पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेता है और मिट्टी में अच्छे से मॉइस्चर बनाए रखता है, जिससे प्लांट सूखते नहीं हैं और नमी प्रॉपर बनने की वजह से आपके प्लांट हफ्ते दस दिन तक अगर आप नहीं रहते, घर में बाहर हैं किसी कारणवश, तो आपके प्लांट बिल्कुल अच्छे से हेल्दी रहेंगे। बहुत इफ़ेक्टिव चीज़ होता है ये नारियल की जटा। तो आपने देखा कि नारियल की जटा के कितने सारे फ़ायदे हैं, तो आप इनको उठाइए। और बवासीर के लिए अगर आप बहुत परेशान हैं तो इस रेमेडी को करिए। साथ साथ देखिए जो दही होता है उसमें आप जीरा, अजवाइन इनको भून के इसका पाउडर बना के दिन में दो बार ज़रूर खाया करिए अपने खाने के साथ। ब्रेकफास्ट में है, लंच में है, आप इसको खाएंगे। ये पाइल्स की समस्या को अंदर से ठीक करता है, आपके पेट की बढ़ी हुई गर्मी को ठंडा करता है, गर्मी को निकाल देता है, जिससे आपकी बवासीर की बीमारी ठीक होने में आपको बहुत मदद मिलेगी। तो ये आपके लिए नॉर्मल दही नहीं है, दवा की तरह काम करता है। तो आप इस तरह इसका भी सेवन करिए। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए, समर का सीज़न है, पेट को बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देना, उसे हाइड्रेट किए रहना है। तो सात से आठ लीटर पानी पीजिए। पानी का मतलब है लिक्विड डाइट। लिक्विड डाइट में आप इस तरह दही है, छाछ है, जूसेस है, इन सारी चीज़ों को मिला के सात से आठ लीटर आपको पेट में लिक्विड ज़रूर डालना चाहिए, जिससे कॉन्स्टिपेशन की समस्या आपकी ना रहे। तो आशा है आपको ये आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए कि कोई नई वीडियो आई है। खाने पीने का ख्याल रखिए, उसका प्लेलिस्ट हमने बना दिया है, आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसी के साथ अपना खूब खूब ख्याल रखें। Thank you, bye bye, take care.